Hello friends, Radhe Radhe. देखिए सब्जियों का साइज आज मैं दिखा रही हूँ, छोटा सा update है मेरे गार्डन का, vegetable Garden का update है। harvesting करने वाले हैं तो क्या-क्या निकलने वाला है harvesting में वो भी हम देखेंगे। सबसे पहले मैं पौधों का update दिखाती हूँ जो वेस्ट में लगाए हुए हैं और सिर्फ मैं इनको ऑर्गेनिक fertilizer ही देती हूँ, यानी कि गोबर की खाद ही ज़्यादा मात्रा में देती हूँ, या मेरे गार्डन के जो सूखे पत्ते होते हैं, जो भी वेस्ट मेरे किचन से निकलता है वो सब मैं इसकी मिट्टी में मिक्स कर देती हूँ। तो आप देख ही रहे हैं एक छोटे से पौधे के ऊपर कितने अच्छे से फ्रूटिंग जो हो रही है। और ये थर्माकोल बॉक्स है, इसमें लगाया हुआ है दूसरा पौधा, इसके ऊपर भी आप देखिए कितने अच्छे से फ्रूटिंग है, साइज़ काफ़ी बड़े हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मैं इसके ऊपर कोई भी ऐसा पेस्टिसाइड की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल fertilizer या कुछ भी नहीं डालती हूँ। गोबर की खाद और किचन कंपोस्ट और जो छत पे इनसे ही सूखे पत्ते निकलते हैं वो जो प्लांट मैच्योर होके फिर ख़राब हो जाते हैं उनको मैं निकाल के इसी की मिट्टी में दबा देती हूँ। वो ही fertilizer का कमाल है। आप देखिए टमाटर के पौधे के ऊपर भी कितने सारे टमाटर आए हुए हैं। अगर मैं इनकी ब्रांच को किसी चीज़ का सहारा देती हूँ तभी ये खड़े हो पाते हैं, अन्यथा ये लुढ़क ही जाते हैं। इनमें वजन जो है इतना हो चुका है कि ब्रांच अपने आप को नहीं संभाल पा रही है। तो मुझे इन्हें सपोर्ट देते हुए भी डर लगता है कि कहीं ये टूट ना जाएं बीच में से। आप देख सकते हैं गुच्छों में टमाटर लगे हुए हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी टमाटर हम मार्केट से लाते हैं वो तो काफ़ी पके पके से होते हैं, लेकिन हमारे इस पे पकने पे भी टाइम लेते हैं, इतनी जल्दी ये नहीं पकते हैं। और गोभी के पौधे का पत्ता देखिए आप, अभी तक गोभी का फूल बनना शुरू नहीं हुआ है और पत्ते का साइज़ आप देख ही रहे हैं, काफ़ी बड़ा जो साइज़ है वो पत्ते का। मैं हाथ रखती हूँ तो मुझे अपना हाथ छोटा नज़र आता है काफ़ी इसके ऊपर। तो ये हो गया गोभी का update. अभी इसमें फूल नहीं बना है, जब बनेगा दिखाऊंगी। पुदीना इसी के नीचे बिल्कुल एकदम ठंडी में बचा हुआ है, ठंड पड़ रही है लेकिन पुदीना इसी के पत्तों से ढका हुआ है, तो कोई भी उसको नुकसान नहीं हुआ है, अच्छे से चल रहा है। तो यहाँ से लेके अभी मैं आपको दिखा रही हूँ दूर तक मेरे सब्जियों के पौधे ही लगे हुए हैं। ये देखिए वहाँ तक बिल्कुल लास्ट तक सारे सब्जियों के पौधों की ही लाइन है ये। और ये है करेला। करेले का साइज़ भी आप देखिए, काफ़ी पुरानी बेल है, कई बार update डाल चुकी हूँ और फिर भी इस पर फ्रूटिंग कंटिन्यू हो रही है। अभी तक इसमें मुझे ऐसा नहीं लगा कि फ्रूटिंग नहीं आई है। आपके पास अगर छोटी बालकनी है फ्रेंड, चाहे आप दो पौधे ही क्यों ना लगाएं, धनिया ग्रो कर लीजिए छोटे से पोट में, आप मेथी लगा सकते हैं, चना लगा सकते हैं। इस तरीके की सब्जियां तो कम से कम घर पे उगा ही सकते हैं, कम स्पेस के अंदर भी। ज़्यादा है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है अगर स्पेस ज़्यादा है। कुछ फ्रूटिंग प्लांट भी लगाए हैं, तो इनके बाद में मैं आपको दिखाऊंगी कुछ फूल भी हैं यहाँ पे, क्योंकि फूल से क्या होता है, छोटे-छोटे मधुमक्खियाँ ये सब इंसेक्ट जो है आते हैं और पॉलिनेशन का काम करते हैं। तो चलिए करते हैं harvesting. सबसे पहले निकालते हैं करेला, तो देखते हैं कितना करेला हमारा harvest होने वाला है आज।
तो ये पांच करेले निकले हैं, काफ़ी हैं मेरे परिवार के लिए, और पांच करेले हो गए। अब बैंगन, बैंगन का पौधा भी छोटा है और इसकी जो ब्रांच है वो सॉफ्ट है, तो बैंगन को हमेशा ट्विस्ट करके ही तोड़ें। जब पौधा छोटा हो तो उसमें ताकत ना लगाएं, अन्यथा ये टूट जाएगा। तो देखिए ये सब harvesting मैंने कर ली है। धनिया है, अपराजिता है, फूल है। अगर फ्रेंड video पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और फिर मिलेंगे नई video के साथ में नए update के साथ। राधे राधे।